हम सभी लोग अपनी लाइफ में हेल्दी रहना चाहते हैं और एक हेल्दी वेट को अचीव करना चाहते हैं और बहुत सारे डाइट प्लान्स फॉलो करते हैं, बहुत सारे Weight loss drinks try करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, पर फिर भी हम लोग अक्सर जल्दी बीमार पड़ जाते हैं या जो फूड का प्रॉपर न्यूट्रिशन है वो हमारी बॉडी को नहीं मिल पाता है, या सब कुछ कर लेते हैं पर फिर भी हमारा वेट लूज नहीं हो सकता या वेट गेन नहीं हो पाता है। आखिर इन सब के पीछे कारण क्या है? तो आज इस वीडियो में आप लोग कुछ ऐसे Life hacks बताऊंगी जो कि फॉलो करके आप आसानी से अपनी वेट को लूज कर सकते हैं और कुछ घरेलू ऐसी गलतियां बताऊंगी जिनको करने की वजह से आप अपने हेल्दी Weight loss को या Healthy LifeStyle को अचीव नहीं कर पाते। आपको हमें खाते तो बहुत हेल्दी पर आपको वो न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है। इन सभी चीज़ों के बारे में आज आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और ज़रूर चेक कीजिएगा कि आखिर आप इनमें से कौन सी गलती करते हैं जिसको सुधार करके आप अपनी लाइफस्टाइल को Healthy LifeStyle में कन्वर्ट कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डाइटिशियन सुधा मौर्य और आप सभी लोग देख रहे हैं अपना चैनल Sudha Diet Clinic. तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, आज मैं आप लोग के साथ में कुछ ऐसे Life hacks share करने वाली हूँ जो कि अक्सर आप लोग गलती करते हैं या कुछ चीज़ें जो आप लोग को पता नहीं है जिसको फॉलो करके आप अपने Healthy LifeStyle को, हेल्दी वेट को अचीव कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। ना कोई Weight loss drink है, ना कोई Weight loss tips है, ना ही कोई ट्रांसफॉर्मेशन है, ना ही कुछ। बस आपको कुछ Life hacks बताऊंगी जो कि आप फॉलो करेंगे और अपने Healthy LifeStyle को और प्रॉपर न्यूट्रिशन को फॉलो करेंगे। क्योंकि कई बार आप लोग हेल्दी फूड्स खाते हैं, प्रॉपर डाइट चार्ट फॉलो करते हैं, डाइटिशियन से डाइट बनवाते हैं, बट फिर भी आप लोग मल्टीविटामिन्स लेने की नीड पड़ती है। वो क्यों पड़ती है? क्योंकि आप लोग को खाना बनाने का, सब्जी काटने का, फ्रूट्स को काटने का सही तरीका नहीं पता है, उसे खाने का सही तरीका नहीं पता है। तो आज इस वीडियो में बहुत ही छोटी छोटी सी सिली सिली सी मिस्टेक्स मैं आप लोग के साथ में शेयर करूंगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं राइस लवर्स के लिए एक बहुत ही है, अच्छा हैक लेकर आई हूँ जो कि आप लोग के राइस खाने का जो प्यार है, जो खाने की इच्छा होती है वो उसको फुलफिल कर सकती है। जी हाँ, आप लोग मन भर के राइस खा सकते हैं एक राइस हैक को फॉलो करके। तो मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए जानते हैं अपने इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग सी गलतियां जिनको सुन करके, देख करके आपको लिटरली हंसी आएगी और खुद पर बहुत ज़्यादा। तो बात करते हैं सबसे पहली गलती की। तो सबसे पहली गलती ये है कि जब भी आप लोग फ्रूट्स को खाते हैं, लाइक आप लोग एप्पल को खाते हैं या आप लोग कुकुम्बर खाते हैं, क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं तो आप लोग कुकुम्बर लेते हैं ताकि आपकी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में वाटर मिल सके। और आप लोग शकरकंद खाते हैं और ये सब इसलिए खाते हैं ताकि आप लोग को फाइबर बहुत अच्छे अमाउंट में मिले, वाटर बहुत अच्छे अमाउंट में मिले, ताकि आप लोग का न्यूट्रिशन वैल्यू अच्छा रह सके और फाइबर ज़्यादा लेने से आप लोग का Weight loss हो सके। पर आप लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, आप लोग जब भी एप्पल लेते हैं तो उसको पील कर देते हैं, या आप लोग कुकुम्बर ले लेते हैं तो उसको पील कर देते हैं, शकरकंद लेते हैं उसको पील करके खाते हैं। ये सारी छोटी छोटी सी गलतियां हैं। कद्दू भी लेते हैं तो उसको भी पील करके बनाते हैं। क्यों? क्योंकि आजकल काफ़ी सारे पेस्टिसाइड्स का यूज़ किया जा रहा है जो कि हमारे लिए हार्मफुल है। तो बिल्कुल आप लोग इस समय सही हैं, पर अगर आप लोग पेस्टिसाइड से बचना चाहते हैं तो आप लोग बहुत ही सिंपल से एक टिप को यूज़ कर सकते हैं जो कि मैं आगे अपनी इस वीडियो में बताने वाली हूँ। पर सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि अगर आप लोग पील को रिमूव कर देते हैं तो आखिर फाइबर कहाँ है, कहाँ है आपका फाइबर? क्योंकि आपने तो उसको रिमूव करके निकाल दिया और फिर आप लोग दावा करते हैं कि हमने हाई फाइबर फूड को इंटेक किया, फ्रूट को इंटेक किया जो कि हमारे वेट को लूज करेगा, और फिर आप लोग सोचते हैं कि मैंने तो फ्रूट खाया बट फिर भी फाइबर कंटेंट तो ले रहे हैं तब भी वेट क्यों नहीं लूज हो रहा, क्योंकि आपने उसके पील को रिमूव कर दिया। तो सबसे सिंपल तरीका है पील को लेने का, अगर आप पेस्टिसाइड से बचना चाहते हैं तो जब भी कोई फ्रूट आप खा रहे हैं या मार्केट से इवन लेकर के आ रहे हैं तो आप लोग पंद्रह से बीस मिनट के लिए उन सारे फ्रूट्स को पानी में भर करके उसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा को डाल करके आधे से पंद्रह से बीस मिनट या आधे घंटे के लिए आप लोग उसे रख सकते हैं। उसके बाद में उसे अच्छे से पानी से वॉश करके अपने लिए उसे बाहर खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं या उसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। जब भी आपका मन हो आप उसे खा सकते हैं। या तो आप इसे एक बार में कर सकते हैं या आप डेली जब भी खाते हैं तब भी कर सकते हैं। तो इससे उस पील के ऊपर जो पेस्टिसाइड्स होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं और पील के साथ में उन सारे फ्रूट्स को, वेजिटेबल्स को इनटेक कर सकते हैं जो कि आपके हाई फाइबर को इंक्रीज करता है और साथ ही में आपकी वेट को लूज करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये तो रहा hack number one. Hack number two की बात करें तो वो ये है कि जब भी हम लोग आजकल ए सी में बैठते हैं तो बहुत ज़्यादा पानी पीने का मन करता है, क्योंकि उसका रीज़न ये है कि जब आप लोग ए सी के रूम में बैठते हैं, जिस हिसाब से गर्मी बहुत ज़्यादा है, हर इंसान बैठेगा, जाहिर सी बात है, तो आप लोग काफ़ी ज़्यादा पानी को इंटेक करते हैं, क्योंकि जो हमारी बॉडी हाइड्रेशन है या जो पानी है वो ए सी सोख लेता है, तो हमें बहुत ज़्यादा प्यास लगती है। तो ऐसे में आप लोग बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं जिससे कि वाटर रिटेंशन की ये वाटर रिटेंशन आपके बॉडी वेट को इंक्रीज करने में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है। तो इसके लिए बहुत सिंपल सा हैक है, आप जिस भी ए सी वाले रूम में बैठते हैं वहाँ पर एक किसी भी टब में या किसी भी बर्तन में पानी करके उस ए सी वाले रूम में रख लीजिए। फिर आप लोग खुद नोटिस करेंगे कि आपका पानी इंटेक कम हो गया। ऐसा इसलिए क्योंकि जब आपके ए सी पानी खींचेगा तो वो पानी खींचेगा जो आपके रूम में रखा हुआ है, ना कि आपकी बॉडी से। तो ये आपके वाटर इंटेक को काफ़ी हद तक कम कर देगा, जिससे आपकी बॉडी में वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम खत्म होगी और जब वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम खत्म होगी तो आपका body weight normally automatically normal रहेगा। नेक्स्ट लाइफ हैक है जिसमें आप लोग अक्सर दाल को सोक करके रखते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, दाल को सोक करके ही बनाना चाहिए। पर आप लोग उसमें सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि दाल को सोक करने के बाद में आप उसको वॉश करके उस पानी को फेंक देते हैं। तो आखिर उस दाल का न्यूट्रिशन कहाँ है? वो तो उस पानी में जा करके नाली में बह करके ख़त्म हो गया।
आपने तो सिर्फ फाइबर इंटेक किया। तो जब भी आप लोग दाल को भिगोएं तो अक्सर उसको ध्यान में रखें कि दाल को जब भी भिगोएं उसको अच्छे से वॉश करके उस पानी को हटा दें। उसके बाद जब उस दाल को आप सोक करते हैं तो सिर्फ उतना ही पानी उसमें डालिए जितना कि आपको कुक करने के लिए चाहिए है। इससे क्या होगा, जो आपने दाल को सोक किया उसका जो न्यूट्रिशन है जो उस पानी में आ गया, जब आप उस दाल को उस पानी के साथ में बॉईल करेंगे, पकाएंगे, तो उस दाल का जो न्यूट्रिशन है उसी पानी में रहेगा, जो कि आप लोग अक्सर फेंक देते हैं, जिससे कि आपको दाल का प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है। तो अब आप ध्यान रखिए, जब भी आप लोग अपने घर में दाल को पकाइए तो उसी पानी को यूज़ कीजिए। उस पानी को यूज़ करने के सबसे अच्छा टिप यही है कि आप उसको पहले से ही वॉश कीजिए अच्छे से, ताकि उसकी सारी डर्ट, सारी गंदगी निकल जाए और जो दाल का पानी उसे आप अच्छे से अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकें, ताकि आप लोग को सारे न्यूट्रिएंट्स अपनी बॉडी में मिल सकें। नेक्स्ट है लाइफ हैक है, आप लोग अक्सर जब भी सब्जियां बनाते हैं तो सब्जी बनाते समय जब आप लोग सब्जी बना लेते हैं तो उसमें आप लोग टैप वाटर सीधे डाल देते हैं सब्जी में। इससे क्या होता है कि आपकी सब्जी के पकने का जो टाइम पीरियड होता है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कि जो सब्जियों का न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। और जब आप लोग उस सब्जी में ऊपर से कच्चा पानी डालते हैं तो वो आपके डाइजेशन को हिंडर करती है। अक्सर लोगों को गैस, एसिडिटी, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम होती है और ख़ास तौर पे जिनको ये प्रॉब्लम्स होती है वो लोग सब्जी बनाते समय उसमें कच्चा पानी ना डाल करके, मीन्स टैप वाटर ना डाल करके, आप उस टैप वाटर को ले करके उसे पहले हल्का सा गर्म कर लें। ज़रूरी नहीं आप उस पानी को बॉईल करें, बट उस पानी को गर्म करके तभी उस सब्जी में इंक्लूड करें, ताकि जल्दी से वो सब्जी पक सके और उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू आराम से बनी रहे और आप गैस, एसिडिटी, ब्लोटिंग जैसी प्रॉब्लम्स ना हो। जिनको गैस, एसिडिटी, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम वो भी इस टिप को फॉलो कर सकते हैं और नॉर्मली सभी लोग इस टिप को फॉलो कर सकते हैं ताकि उन लोग को उस सब्जी का प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल सके। अक्सर आप लोगों ने सुना होगा कि अगर आप लोग Weight loss journey पर हैं तो आप लोग को चावल अवॉइड करना चाहिए और ख़ास तौर पर सर्दियों में, क्योंकि चावल की जो तासीर होती है वो ठंडी होती है। तो इस वीडियो में मेरे पास आपके लिए इस चीज़ का भी बहुत ही अच्छा परफेक्ट सॉल्यूशन है अगर आप लोग राइस लवर हैं तो। और काफ़ी बार डिनर में ऐसी हम लोग सब्जियाँ बनाते हैं जिसके साथ में राइस ही अच्छा लगता है, तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है वो ये है कि आप लोग जब भी राइस को कुक करें तो उसमें आप लोग दो तेज पत्ता और एक चुटकी या दो चुटकी काली मिर्च का पाउडर ज़रूर डाल दें। इससे क्या होगा, जो चावल की तासीर ठंडी होती है वो काली मिर्च और तेज पत्ता को मिक्स करने से उसकी जो तासीर होती है वो नॉर्मल हो जाती है। ये एक बेस्ट लाइफ हैक है जिसको आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए अगर आप लोग राइस लवर हैं तो, क्योंकि राइस मुझे भी बहुत पसंद है और जब भी मैं कुछ ऐसी डिश डिनर में बनाती हूँ जिसमें कि मुझे राइस लेना है तो मैं इन हैक्स को ज़रूर यूज़ करती हूँ ताकि वेट को इंक्रीज होने से मैं बचा सकूँ। नेक्स्ट है आप लोगों का, जब भी हम लोग आटा गूंथते हैं तो बहुत जल्दी में गूंथ करके तुरंत रोटियां बनाना शुरू कर देते हैं और फिर यही रोटी आगे चल करके हमें गैस बनाती है। और कई लोगों को लगता है कि रोटी खाने से गैस बनती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको रोटी खाने के बाद गैस बनती है या आप लोग को खाना ठीक से डाइजेस्ट नहीं होता है या कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम नहीं है तो भी इस हैक को ज़रूर ट्राई कीजिए। जब भी आप लोग आटे को गूँथिए तो बहुत ही आराम से उसे थोड़ी देर तक गूँथिए और उसके बाद में उसे ढक करके रख दीजिए। उसके बाद में अपनी सब्जी को बनाना शुरू कीजिए। जब आप सब्जी बना लें उसके बाद में इस आटे से रोटी बनाना शुरू करें। क्यों? क्योंकि जब आपका आटा तीस से चालीस मिनट तक ढक कर रखा रहता है तो वो डाइजेशन को हमारे ईजी कर देता है और इससे रोटियां बहुत सॉफ्ट बनती है। जब आप लोग आधे घंटे तक आटे को ढक कर रखते हैं तो हमारा डाइजेशन तो स्ट्रांग होता है, साथ ही में ये रोटियां काफ़ी सॉफ्ट बनती है जिसको च्यू करना भी काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। तो ये तो रहे वो सारे Life hacks जो कि आप लोग ईजिली ट्राई कर सकते हैं अपने Healthy LifeStyle को अचीव करने में। होप आप लोग को मेरी इस वीडियो से पता चला होगा कि आखिर आप लोग वो कौन कौन सी गलतियां करते हैं जो कि आप लोग के न्यूट्रिशन लेवल को लो कर देती है। तो मेरी इस टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, खास तौर पे इस राइस हैक को जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो मेरे इन टिप्स को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हेल्दी रहिए, फिट रहिए। Thank you, bye bye.